सबसे पहले हम बात करते हैं दैव निदर्शन। दैव, जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, दैवीय, भगवान के भरोसे है। या रैंडम, जिसके बारे में हमने कोई नियम कानून सिद्धांत बना के नहीं रखा है। रैंडमली हमने, जैसे मैंने बताया, पचास विद्यार्थियों के समूह में से एक को हमने उठा लिया। तो जब हम बिना किसी नियम सिद्धांत कानून के या बिना सोचे समझे कुल समूह में से किसी एक इकाई या दो इकाई का चयन कर लेते हैं अपने अनुसंधान के लिए, तो वो दैव निदर्शन यानी कि रैंडम सैंपलिंग कहलाता है। यहाँ पर अगर हम प्रायिकता की बात करें या संभावना की बात करें तो उस समूह में जितने लोग हैं सबके चयन होने की समान संभावना रहती है, क्योंकि यहाँ पे कोई नियम सिद्धांत है नहीं। उम्र के अनुसार कोई वर्गीकरण होना या क्षमता के अनुसार कोई वर्गीकरण होना और उसमें से चयन करना, ऐसी कोई बात है नहीं। किसी भी विद्यार्थी का, किसी भी व्यक्ति का जो अनुसंधान के क्षेत्र में आ रहा है, चयन किया जा सकता है। और अच्छे से समझने के लिए आइए हम पाटन के एक परिभाषा को देखते हैं। पाटन ने क्या कहा है कि दैव निदर्शन एक ऐसा रूप है जिसका चुनाव की रीति के रूप में प्रयोग करने से यह निश्चित हो जाता है कि समग्र की प्रत्येक इकाई के चुने जाने के समान अवसर हैं। जैसे मैंने बताया, अगर हम 50 विद्यार्थियों पर कोई अनुसंधान करने जा रहे हैं और अनुसंधान के लिए जो जिन विद्यार्थियों का चयन करना है उसके लिए हम रैंडम सैंपलिंग यूज़ कर रहे हैं, दैव निदर्शन विधि यूज़ कर रहे हैं, तो 50 में हर विद्यार्थी के, प्रत्येक विद्यार्थी के चुन लिए जाने की समान संभावना बनती है। वैसे ही अगर हम सिम्पसन और काफका की परिभाषा का अध्ययन करते हैं तो शायद ये और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। दैव न्यादर्श वह न्यादर्श है जिसमें समग्र के प्रत्येक पद को चुने जाने का समान अवसर होता है। अवसर प्रदान करना केवल अवसर ही निर्धारित करता है कि किन पदों को शामिल किया जाएगा, यानी कि जितने बार चयन किया जाता है, जितने अवसर दिए जाते हैं, हर अवसर में सभी इकाइयों के चयन हो जाने, सभी इकाइयों में से हर किसी के चयन होने के समान अवसर होते हैं। ये प्रायिकता के सिद्धांत यानी कि संभावना के सिद्धांत पर यह परिभाषा आधारित है। कुछ इसकी पद्धतियां होती है, कुछ रीतियां होती है दैव निदर्शन का, जैसे लॉटरी सिस्टम।
आपने देखा होगा कि आपके विद्यालय में बहुत सारे कार्यक्रम होते हैं, वहाँ पर हम लॉटरी सिस्टम का यूज़ करते हैं विद्यार्थियों के नाम बुलाने के लिए। सिंपल सी, साधारण सी ये रीति है। एक बाउल में हम विभिन्न विद्यार्थियों के जिन्होंने उसमें भाग लिया है किसी प्रतियोगिता में मान लीजिए, उनके हम नाम लिखकर एक बाउल में रख देते हैं और किसी एक अन्य विद्यार्थी या किसी जो छोटी क्लास के बच्चे हैं या किसी भी के द्वारा उनमें से किसी एक चिट को उठाया जाता है और नाम खोलकर बताया जाता है कि किस विद्यार्थी का या किस प्रतियोगी का चयन इस प्रतियोगिता के लिए हुआ है। तो ये बहुत सिंपल सा मेथड है लॉटरी विधि। दूसरी जो विधि है ढोल घुमाकर। आपने टीवी सीरियल्स में भी बहुत सारी प्रतियोगिताओं में भी देखा होगा कि इस तरह का एक चक्र रहता है जो कई कलरों कलर के जो होते हैं गोल और उनके सामने लोगों को खड़ा किया जाता है जो प्रतियोगी होते हैं। इस सर्कल को जब हम घुमाते हैं तो इसमें एक इंडिकेशन ऐसा रहता है, एक चिन्ह एक ऐसा रहता है जिसके सामने वो रुकेगा, उस व्यक्ति का चयन किया जाएगा। तो ये बहुत साधारण सी पद्धति है, ये आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि ढोल घुमाकर जब हम दैव निदर्शन का, रैंडम सैंपलिंग का प्रयोग करते हैं तो किस प्रकार अनुसंधान के लिए एक इकाई का चयन आसानी से किया जा सकता है। ऐसी ही एक पद्धति है निश्चित क्रम के द्वारा। जैसे मैंने आपको बताया कि 50 विद्यार्थियों की संख्या है तो हमने एक क्रम निश्चित कर दिया कि मैं पाँच से स्टार्ट करूँगी, रोल नंबर पाँच से, और हर दसवां व्यक्ति, हर दसवां बच्चा जो आएगा उसका चयन कर लिया जाएगा। तो यहाँ पर मैं रोल नंबर पाँच, फिर पंद्रह, फिर पच्चीस, फिर पैंतीस, फिर पैंतालीस, ऐसा मैं एक निश्चित क्रम बनाकर उन उन विद्यार्थियों का चयन करते जाऊँगी। तो ये भी बहुत आसान सा मेथड है रैंडम सैंपलिंग का। एक बहुत महत्वपूर्ण मेथड है रैंडम सैंपलिंग का, जिसको हम कहते हैं टिपेट की दैव संख्या। टिपेट ने क्योंकि इसका निर्माण किया था, इसके अंतर्गत चार अंकों वाली दस हजार चार सौ संख्याओं की इन्होंने एक सूची बनाई और ये जो पद्धति है बहुत आसान है और बहुत ज़्यादा इसका प्रयोग किया जाता है। एक उदाहरण के तौर पर हम आप यहाँ पर देख रहे हैं कुछ संख्याएँ यहाँ पर दी गई है। एक उदाहरण के तौर पर हम इसको अच्छे से समझ सकते हैं कि मान लीजिए कि पाँच हजार लोगों में से बारह लोगों का चयन करना है, तो हम यहाँ पर लगभग 40 संख्याओं को हमने यहाँ पर ले लिया है। इस 40 संख्या में हम 12 ऐसे नंबर सेलेक्ट करेंगे जो पाँच हज़ार से कम होंगे। जैसे हम तीन हज़ार चार सौ छियानवे, चार हज़ार दो सौ एक, दो हज़ार दो सौ निन्यानवे, इस तरह के जो चार अंकों की संख्याएँ हैं, लेकिन शर्त ये रहेगी कि वो पाँच हज़ार से छोटी हों। ऐसे हम बारह संख्याओं का चयन कर लेंगे और उसी नंबर के आधार पर हम उन इकाइयों को न्यादर्श की इकाइयाँ मान लेंगे। तो ये भी अपने आप में एक बहुत ही सरल रीति है। अब अगर हम दैव निदर्शन विधि के गुणों की बात करें, इसकी विशेषताओं की बात करें, तो बहुत सी विशेषताएँ हमको इसके अंदर देखने को मिलती हैं। जैसे ये जो विधि है ये पक्षपात की भावना से पूरी तरह से मुक्त होती है। जैसे मैंने आपको बताया कि 50 विद्यार्थियों में से अगर एक या दो विद्यार्थियों का चयन करना है तो उसके लिए कोई नियम, कोई सिद्धांत या कोई आवश्यक मांग उसकी नहीं होती। किसी भी एक विद्यार्थी का चयन पक्षपात रहित तरीके से किया जा सकता है। वैसे ही समान अवसर की अगर हम बात करें तो समान अवसर प्रत्येक विद्यार्थी को या किसी भी समग्र का अगर हम अध्ययन कर रहे हैं तो वहाँ पर जितने भी लोग हैं, जितने लोगों का समूह है, सभी को समान अवसर, यानी हमने प्रायिकता के सिद्धांत में माना कि ये जो दैव निदर्शन विधि है वो प्रायिकता यानी संभावना के सिद्धांत पर आधारित है, यानी कि किसी एक के चुने जाने की समान संभावना है, सभी के पास समान संभावनाएँ हैं, तो ये समानता का अवसर देता है, ये हम मान सकते हैं। ये एक इसकी बहुत महत्वपूर्ण विशेषता है। वैसे अगर हम देखें तो ये विधि बहुत सरल है, आसानी से किसी को चुन लिया जाए, मितव्ययी है, बहुत ज़्यादा इसके लिए या तो अगर हम लॉटरी सिस्टम या ढोल घुमाकर इस विधि का प्रयोग भी करते हैं तो यहाँ पर किसी प्रकार का कोई खर्च नहीं होता है। श्रम की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत यहाँ पर नहीं पड़ती है। तो देखा जाए तो समय, श्रम और धन तीनों की ही बचत होती है इस विधि में। और दूसरी बात, ये बहुत सरल विधि है, इसके लिए किसी विशेष योग्यता की, किसी निपुणता की, किसी डिग्री या डिप्लोमा की जरूरत बिल्कुल नहीं है। कोई भी व्यक्ति दैव निदर्शन के द्वारा अपने अनुसंधान की इकाइयों का चयन बहुत आसानी से कर सकता है। अब अगर हम बात इसके दोषों की करें तो थोड़े बहुत दोष भी हैं इसमें, जैसे कि इनका जो आकार है, अगर अनुसंधान का क्षेत्र जो है वो छोटा है तो ही हम रैंडम सैंपलिंग कर सकते हैं, हम चयन कर सकते हैं। अगर बहुत बड़ा आकार है तो हालाँकि हम टिपेट विधि का प्रयोग बड़े क्षेत्र में करते हैं, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं बहुत सारी त्रुटियाँ होने की संभावना रहती है। तो हम ये मान सकते हैं कि दैव निदर्शन विधि जो है वो छोटे क्षेत्र के लिए तो उपयुक्त है, लेकिन बड़े क्षेत्रों के लिए अनुपयुक्त मानी जाती है। वैसे ही जो इकाइयाँ होती हैं इसमें वे स्वतंत्र होती हैं, यानी सारी इकाइयाँ अपने आप में स्वतंत्र होती हैं। सभी से जो भी हमको प्रश्नावली भरवाते हैं, जो भी हमको आंसर प्राप्त होता है वो प्रत्येक का अलग-अलग होता है, तो ये भी एक यहाँ पर दिक्कत आ सकती है।
उचित प्रतिनिधित्व का अगर हम बात करें तो जिस व्यक्ति को या जिस इकाई को समग्र का प्रतिनिधित्व करने के लिए चुना गया है, वो सही प्रतिनिधित्व कर रहा है या नहीं, यानी कि उसके द्वारा बताए गए बातों का अध्ययन करके हम जो निर्णय निकालते हैं वो पूरे समूह पर लागू होता है या नहीं, ये बात की बात है। तो यहाँ पर एक प्रॉब्लम हो सकती है। अगला अगर हम देखें तो एक समस्या आती है कि चयन की समस्या, कैसे चयन करें, किसका चयन किया जाए, क्योंकि ना कोई यहाँ पर नियम है ना कोई सिद्धांत है, कुछ भी नहीं है, हमको किसी एक को उठा लेना है, किसी एक का चयन कर लेना है। तो जिसका हम चयन कर रहे हैं क्या वास्तव में वो उपयुक्त इकाई है, ये भी एक बहुत बड़ा प्रश्न है। तो कुछ दोष इसके अंदर भी पाए गए हैं। अब अगर हम इसके स्वरूप की बात करें कि कैसा है इसका स्वरूप, कौन-कौन सी चीजें शामिल हैं इसमें, तो हम देखते हैं कि एक तो ये क्रमबद्ध होता है, यानी कि पहले से ही एक निश्चित कुछ नहीं रहता है कि कैसे किया जाना है। क्रमबद्ध तरीके से जब हम अपना अनुसंधान स्टार्ट करते हैं, प्रारंभ करते हैं, तो हम वहाँ पर सबसे पहला कार्य करते हैं आंकड़ों का संकलन। आंकड़ों के संकलन के लिए ही हम सबसे पहले दैव निदर्शन का प्रयोग कर लेते हैं। वैसे ही एक चीज इसमें यह भी रहती है कि दोहरा निदर्शन भी हो सकता है। ऐसा नहीं है कि उस समग्र में से एक इकाई का चयन करना है, जरूरत पड़ी तो हम अगर एक इकाई से हमको जो आंसर जो मिल रहे हैं उससे अगर हम सेटिस्फाई नहीं हैं तो हम उसको हटाकर उसको अलग करके उसकी जगह किसी दूसरी इकाई का प्रयोग या चयन भी कर सकते हैं। बहुनिदर्शन की अगर हम बात करें, इसका एक स्वरूप बहुनिदर्शन भी है कि जरूरी नहीं है कि आ, किसी समूह की एक इकाई दो या तीन चार इकाई का प्रयोग किया जाए। अगर क्षेत्र काफी विस्तृत है, बहुत बड़ा है, तो यहाँ पर हम बहुनिदर्शन का प्रयोग भी कई बार करते हैं, यानी बहुत सारे लोगों का चयन हम करते हैं समग्र में से। व्यवस्थित होता है, इसका एक स्वरूप है कि ये व्यवस्थित होता है, बहुत ही व्यवस्था के तहत हम इकाइयों का चयन करते हैं और उनका अध्ययन और विश्लेषण करके हम समग्र का अध्ययन हम कर लेते हैं। बात अगर हम करें समूह निदर्शन की, तो ये अपने आप में एक काफ़ी अच्छा पहलू है इसका निदर्शन का। जब बहुत बड़ी संख्या होती है समूह की, जैसे एक उदाहरण से अगर हम देखें यहाँ पर कि 600 व्यक्तियों का एक समूह है और इसमें से हमको सिर्फ 60 लोगों का चयन करना है, तो हम इसको छोटे-छोटे समूह में पहले बांट देते हैं। जैसे 600 व्यक्ति को हम 200, 200 और 200 के समूह में बांट दिए, फिर इन दो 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 सौ के समूह में से 20-20 व्यक्तियों का चयन हमने रैंडम आधार पर, दैव निदर्शन के आधार पर कर लिया। तो चाहे तो हम जरूरत पड़े अगर आवश्यकता के अनुसार हम इस तरह का सामूहिक निदर्शन भी कर सकते हैं। तो ये इसके अपने स्वरूप हैं।
निदर्शन के इन वर्गीकरणों में अगर हम दैव निदर्शन के दो वर्गीकरण यानी कि सरल दैव निदर्शन और प्रतिबंधित दैव निदर्शन की बात करें तो अभी तक हमने जो विधियाँ देखी, जैसे लॉटरी के द्वारा चयन करना प्रतिदर्श का या फिर ढोल घुमाकर चयन करना, टिपेट विधि द्वारा, तो ये सारी जो विधियाँ हैं ये निर्बाध यानी कि सरल दैव निदर्शन की विधियाँ हैं। अब अगर हम बात दूसरे दैव निदर्शन यानी कि प्रतिबंधित दैव निदर्शन की करते हैं तो जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है कि प्रतिबंधित, थोड़ा सा इसमें रिस्ट्रिक्शन होता है। इस विधि का प्रयोग हम तब करते हैं जब जिनसे हमको अपने न्यादर्श का चयन करना है वो समूह विजातीय होते हैं। विजातीय यानी कि जनसंख्या जिनसे हम चयन करेंगे न्यादर्श का वो अलग-अलग प्रकार की हो। एक एग्जाम्पल के थ्रू हम इसको देखेंगे। जैसे मान लीजिए कि एक कक्षा में हमें विद्यार्थियों की रुचि अभिवृत्ति का अध्ययन करना है, उस कक्षा में बालक और बालिका कुल मिलाकर 50 हैं। हमको बालक और बालिका दोनों की रुचि का अध्ययन करना है, तो अगर हम यहाँ पर सरल दैव निदर्शन से किसी भी रोल नंबर को, किसी भी 10 रोल नंबर को हम चुन लेते हैं तो हो सकता है उसमें बालक की बहुत सारी संख्या आ जाए, बालिकाओं की कम आ जाए। ऐसा भी हो सकता है कि सारे बालक आ जाए, बालिकाओं का नाम ही ना आए। उल्टा भी हो सकता है कि सारी बालिकाएं आ जाए, ये बहुत सारी बालिकाएं आ जाए, बालक आ ही ना पाए। तो यहाँ पर वो चयन उचित नहीं माना जाएगा। इसलिए ऐसी दशाओं में हमको प्रतिबंधित दैव निदर्शन का चयन करना पड़ता है। अगर मान लीजिए किसी कक्षा में कुल विद्यार्थियों की संख्या 50 है, तो यहाँ पर हम बालिका और बालक दोनों की संख्याओं को अलग-अलग कर लेंगे और फिर उसके बाद हम उसमें से बराबर-बराबर संख्या में न्यादर्श का चयन कर लेंगे। जैसे हमने यहाँ पे एग्जाम्पल देखा है कि 50 स्टूडेंट है बालक और बालिका मिलाकर, तो हम इसमें से 5 बालकों का चयन कर लेंगे और 5 बालिका का चयन कर लेंगे। यानी कि ये मान लिया हमने कि न्यादर्श का चयन जो हुआ है वो विजातीय समूह में से बराबर बराबर मात्रा में हुआ है। तो ये जो चयन है, हालाँकि वो सरल दैव निदर्शन के आधार पर ही होगा, लेकिन विजातीयता के आधार पर हमको पहले अलग-अलग समूह यहाँ पर बनाना होगा। तो ये है प्रतिबंधित दैव निदर्शन।
अब अगर हम इसके आगे बढ़े और प्रतिबंधित दैव निदर्शन के बहुत सारे वर्गीकरण की बात करें तो यहाँ पे हमको सबसे पहले देखने मिलता है स्तरित निदर्शन। स्तरित निदर्शन की अगर हम बात करते हैं तो जैसे कि मैंने पहले बताया कि हम प्रतिबंधित दैव निदर्शन की बात कर रहे हैं, वो विजातीय समूह के लिए होता है। इसी के अंतर्गत हम स्तरित निदर्शन की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर जो स्तरित निदर्शन होता है, पहली बात तो वो विजातीय समूह के लिए है। दूसरी बात, इसमें दो निदर्शन शामिल होते हैं, एक तो सविचार और दूसरा दैव निदर्शन। सविचार यानी कि विचार करके, सोच विचार के न्यादर्श का चयन करना, और दैव निदर्शन यानी बिना सोचे विचारे। तो दोनों ही विधियों का इसमें मिश्रण होता है, इसलिए इस विधि को हम मिश्रित दैव निदर्शन भी कहते हैं। तो क्योंकि ये सविचार दैव निदर्शन और साधारण यानी सामान्य सरल दैव निदर्शन दोनों विधियों को मिलाकर काम करता है, इसलिए हम इसे मिश्रित दैव निदर्शन भी कहते हैं। एक उदाहरण के तौर पर हम इसको फिर से समझेंगे। अगर मान लीजिए हमको किसी कारखाने में श्रमिकों पर कोई अनुसंधान करना है, तो उस कारखाने में जाहिर सी बात है कि जो श्रमिक होंगे वो विभिन्न आय वर्ग के होंगे, उनकी योग्यताएं भी भिन्न-भिन्न होंगी। ऐसी दशा में सारे श्रमिकों में से कुछ न्यादर्श का चयन कर लेना कहीं ना कहीं अनुसंधान में गलती करवा सकता है। तो यहाँ पर हम कुल श्रमिकों का उनकी योग्यता और उनकी आय के अनुसार अलग-अलग ग्रुप बना लेंगे। जैसे उदाहरण के तौर पर हम देख रहे हैं कि 600 श्रमिकों पर अनुसंधान करना है। इन 600 श्रमिकों के हम चार ग्रुप बना लेते हैं, तो हम 150, 150 करके चार ग्रुप हम इन श्रमिकों के बना लिए, उनकी योग्यता और आय के आधार पर हमने उसका वर्गीकरण कर दिया। अब इन चारों समूहों में से हम अपनी अनुसंधान के क्षेत्र या उसकी आवश्यकता के अनुसार हमको जितनी जरूरत है न्यादर्श की, उस न्यादर्श का हम इन समूहों से बराबर बराबर मात्रा में चयन हम करेंगे। जैसे अगर हमको 20 न्यादर्श चाहिए, 20 इकाई चाहिए हमको, तो हम प्रत्येक समूह से 5-5 श्रमिकों का चयन हम कर लेंगे। तो ये कहलाता है स्तरित निदर्शन। अभी भी हम प्रतिबंधित दैव निदर्शन के अंतर्गत ही इसे देख रहे हैं। अब हम देखते हैं कि स्तरित दैव निदर्शन के गुण कौन-कौन से हैं।
अगर हम स्तरित दैव निदर्शन के गुणों की बात करें तो सबसे महत्वपूर्ण इसकी विशेषता ये आ जाती है कि ये प्रत्येक वर्ग का प्रतिनिधित्व इसमें शामिल है। जैसे कि हमने इसके पहले एग्जाम्पल में देखा कि जितने वर्ग के श्रमिक थे, जितनी आय वर्ग या जितनी योग्यता वर्ग समूह के श्रमिक थे, सब में से हमने न्यादर्श का चयन किया था। तो एक इसकी महत्वपूर्ण विशेषता है कि प्रत्येक वर्ग का प्रतिनिधित्व इसमें हमको मिल जाता है। दूसरी इसकी विशेषता की बात करें तो हम देखते हैं कि उचित वर्गीकरण का लाभ श्रमिकों को मिल पाता है, क्योंकि हमने वर्गीकरण, उनकी योग्यता, उनकी रुचि, उनकी जो कार्य क्षमता है, उनके जो आय का स्तर है, उसके अनुसार हमने वर्गीकरण किया। मतलब कि हमारा ये जो चयन का वर्गीकरण था ये उचित था, बहुत अच्छा वर्गीकरण था, जिसका लाभ सभी सभी श्रमिकों को मिल पाया है। वैसे ही एक मितव्ययी प्रणाली कही जा सकती है ये स्तरित दैव निदर्शन जो है, क्योंकि इसमें अगर देखा जाए तो समय और श्रम लग, अगर लगता भी है तो धन जो है वो बहुत कम लगता है, क्योंकि ग्रुप बनाकर हम आसानी से उसमें चयन कर लेते हैं श्रमिकों का। जैसे हम सरल दैव निदर्शन में करते हैं उसी तरह हमको इसमें चयन करना होता है, तो अतिरिक्त किसी व्यय की आवश्यकता इसमें नहीं होती है। अब अगर हम बात करें तो ये जो प्रणाली है स्तरित दैव निदर्शन जो विधि है, ये विजातीय समूह के लिए बहुत अच्छी प्रणाली है, क्योंकि जब विजातीय समूह से निदर्शन के चयन की बात आती है तो कहीं ना कहीं ये कंफ्यूजन रहता है कि अल, अगर अलग-अलग समूह है तो किस समूह से किस प्रकार न्यादर्श का चयन किया जाए। तो अगर हम विजातीयता वाले समूह के लिए स्तरित विधि का अगर हम प्रयोग करते हैं तो सभी समूह को प्रतिनिधित्व का बराबर अवसर मिल पाता है। तो ये एक इसकी महत्वपूर्ण विशेषता है। अगर बड़े समूह पर हम कार्य कर रहे हैं, इसकी महत्वपूर्ण विशेषता एक ये भी है कि अगर हम बड़े समूह पर कार्य कर रहे हैं, जैसे हमने अभी देखा कि हम 600 श्रमिकों पर अनुसंधान करना चाह रहे हैं, तो बड़े समूह पर कार्य करने के लिए ये विधि बहुत लाभदायक होती है। अब अगर हम इसके दोष की बात करें कि कौन-कौन सी कमियां इसमें देखने को मिलती हैं, तो पहला दोष इसका ये आता है कि अगर वर्गीकरण सही नहीं हुआ है, यानी कि जैसे हमने श्रमिकों का एक उदाहरण देखा, हमने योग्यता और आय के अनुसार उनका वर्गीकरण किया, उनको समूह बनाया अलग-अलग, लेकिन कहीं इसमें चूक हो जाती है, एक आय वर्ग के श्रमिक को दूसरे में डाल दिया जाए या आपस में अगर किसी प्रकार की कोई त्रुटि हो जाए वर्गीकरण करने में, तो वास्तव में जो सही रिजल्ट मिलने चाहिए थे वो हमको नहीं मिल पाते हैं। वैसे ही अगर अनुपात सही ना हो, अगर हम उनका अनुपातिक रूप से चयन करते हैं और हम अनुपात गलत निकाल लेते हैं, आगे आने वाली कक्षा में हम इसको और अच्छे से पढ़ेंगे कि किस प्रकार हम अनुपातिक विधि से चयन करते हैं। तो अगर अनुपात की कैलकुलेशन हम गलत कर देते हैं तो वहाँ पर भी सही आंकड़े हमको प्राप्त नहीं हो पाते हैं। वैसे ही अगर देखा जाए तो एक कठिन विधि भी कही जा सकती है दोष के रूप में ये, क्योंकि समूह बनाना, और समूह के लिए एक आधार निश्चित करना कि किस आधार पर समूह बनाया जाए, योग्यता के आधार पर, उनकी आय के आधार पर। अगर विद्यार्थियों की बात हम करते हैं, विद्यार्थियों पर कोई अनुसंधान करना है तो वो जो विजातीय समूह के विद्यार्थी हैं उनको कैसे वर्गीकृत किया जाए, तो कहीं ना कहीं एक कठिन विधि भी है ये। उसी तरह हमने पहले भी जाना कि इसमें समय और श्रम बहुत अधिक लगता है, क्योंकि समूह बनाना, समूह का वर्गीकरण करना और उसके बाद ये देखना कि बराबर बराबर इनमें से चयन किया जाए या अनुपातिक रूप से चयन किया जाए, तो इन सब चीज़ों में काफ़ी श्रम और समय लगता है। अब अगर हम बात करें स्तरित निदर्शन के स्वरूप की, तो इसमें इसका सबसे पहला स्वरूप दिखता है भारित निदर्शन। भारित यानी कि भार, यानी समान भार की बात यहाँ पर की जा रही है। अगर स्तरित निदर्शन में हमने बहुत सारे ग्रुप बनाए हुए हैं तो सभी ग्रुप में सभी समूहों पर समान भार पड़े। एक उदाहरण से हम इसको देखते हैं कि मान लीजिए 100 लोगों का एक समूह है और विजातीय समूह है, यानी कि इस समूह में स्त्री भी है और पुरुष भी। तो मान लीजिए कि 40 पुरुष है और 60 स्त्री है। अब इस टोटल 100 लोगों के समूह में से हमको 20 लोगों का चयन करना है न्यादर्श के रूप में, तो हम 40 पुरुष और 60 स्त्रियों के इस समूह में से 10 पुरुषों का चयन कर लेंगे और 10 10 स्त्रियों का चयन हम आसानी से कर सकते हैं। और ये जो चयन होगा, 10 पुरुष और 10 स्त्री का जो चयन होगा, वो सरल दैव निदर्शन से, यानी बिना सोचे समझे, बिना किसी नियम सिद्धांत के सिंपल वे में हम 10-10 स्त्री और पुरुष का चयन हम कर लेंगे। भारित बोलने का अर्थ यह है कि दोनों पर समान भार, यानी 10 पुरुष है तो 10 स्त्री है। इसी तरह जब हम इसके दूसरे स्वरूप की बात करें तो एक इसका स्वरूप आता है अनुपातिक निदर्शन। अब अनुपातिक, जैसे कि नाम से ही स्पष्ट है, अनुपात के अनुसार। यहाँ पर हम अलग-अलग वर्ग समूह से बराबर मात्रा में इकाइयों का चयन ना करके अनुपात के आधार पर चयन करते हैं। कैसे अनुपात के आधार पर, आइए एक उदाहरण से देखते हैं। मान लीजिए कि यहाँ पर एक 100 लोगों के समूह में पुरुषों की संख्या 40 और स्त्रियों की संख्या 60 है। पहले हम पुरुष और स्त्री का अनुपात निकाल लेंगे इस समूह में। तो अगर हम अनुपात निकालते हैं तो इनका अनुपात आएगा चार अनुपात छह।
अब हमारे पास जो न्यादर्श के चयन की जो संख्या है, मान लीजिए हमको 10 लोगों का चयन करना है या जैसे पहले हमने देखा था कि 20 लोगों का हमको चयन करना है, तो उस 20 को हम इस चार अनुपात छह में बांट देंगे। अगर हम 20 लोगों की संख्या को चार अनुपात छह में बांटते हैं तो हमको पुरुषों की संख्या 8 और स्त्रियों की संख्या 12। अनुपातिक आवंटन जब हम करते हैं, कैलकुलेशन करते हैं अनुपात के आधार पर, तो पुरुष 8 और स्त्रियों की संख्या 12। तो ये हमारे न्यादर्श की इकाई होगी कि हम अपने इस अनुसंधान के लिए 8 पुरुष और 12 महिलाओं का चयन करेंगे। तो क्योंकि इस विधि में अनुपात निकाल कर इकाई का चयन किया जाता है, इसलिए इसे अनुपातिक विधि कहते हैं। साथ में अगर हम तीसरे इसके जो स्वरूप की बात करें वो है गैर अनुपातिक, लगभग भारित जैसा ही रहता है, यानी कि जैसे अभी हमने यहाँ पे अनुपात निकाला उस तरह के अनुपात की कोई आवश्यकता नहीं है। जितने विजातीय समूह हैं सब में से बराबर बराबर चयन कर लिया जाए। जैसे एक एग्जाम्पल से हम देख सकते हैं कि 80 लोगों का एक समूह है और अलग-अलग समूहों में वो बटे हुए हैं अपनी विजातीयता के आधार पर। तो अलग-अलग समूहों में 20-20 की संख्या में अगर वो बटे हुए हैं तो हमको बराबर बराबर, हमको यहाँ पर अनुपातिक नहीं करना है, हमको यहाँ पर बराबर बराबर इकाइयों का चयन करना है। 20 इकाइयाँ अगर हमको चाहिए तो हम चारों समूह में से पाँच पाँच बराबर बराबर इकाइयों का चयन कर लेंगे, तो वो 20 इकाई जिसे हमें न्यादर्श के रूप में यूज करना है अपने अनुसंधान में कर सकते हैं। तो ये थे स्तरीय निदर्शन के स्वरूप।